हेलो फ्रेंड्स यह वीडियो उन सभी यूटूबर्स और वीडियो किरियेटर्स के लिए है जो सुटिंग के दौरान कैमरे के सामने अपने स्क्रिप्ट्स को पूरी तरह से याद नहीं रख पाते हैं और भूल जाते हैं कि उनको आगे क्या बोलना था बार-बार की कोशिसों के बाद भी जब वह अपनी यादास्त को दुरुस्त नहीं कर पाते हैं तब उस वक्त उनको ऐसा लगता है कि कास न्यूज चैनलों के न्यूज रीडर्स की तरह उनके पास भी एक टेली प्रॉंप्टर होता तो उस टेली प्रॉंप्टर की मदद से वह भी बड़े से बड़े स्क्रिप्ट को बिना रुकावट के लगातार बोलकर अपने वीडियो को आसानी से पूरा कर सकते थे पर टेली प्रॉंप्टर की कीमत अधीक होने के कारण वह टेली प्रॉंप्टर खरीद नहीं पाते और अपनी इस समस्या से लगातार जूजते रहते हैं फ्रेंड्स यदि आप भी एक यूटूबर हैं और इस समस्या से आप भी जूज रहे हैं तो अब आप बिलकुल निरास ना होएं क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको यह बताने वाला हूँ कि सिर्फ सो रुपिय की लागत से आप अपने घर पर ही टेली प्रॉंप्टर बना कर उसका इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं इसको बनाने में आपको सिर्फ 10 से 15 मिनट का समय लगेगा पर इसका इस्तेमाल आप वर्षों तक बहुत आसानी से कर सकते हैं तो आईए देखते हैं कि इसे कैसे बनाना है फ्रेंड्स टेली प्रॉंप्टर बनाने के लिए आपको बेहद आसानी से मिलने वाले केवल चार सामानों का इंतजाम करना है उनमें से एक है 10 इंच बाई 10 इंच का एक यूज किया हुआ पेपर बॉक्स या कार्टूम जो किसी भी किराने की दुकान या जनरल अस्टोर से महज 2 से 5 रुपे में आपको मिल जाएगा दूसरा सामान है फेविकॉल यह अस्टेशनरी की दुकान या किसी जनरल अस्टोर से आपको 10 या 20 रुपे में मिल जाएगा तीसरा सामान है काले रंद का कागज यह भी आपको अस्टेशनरी की दुकान पर ही 5 से 10 रुपे में मिल जाएगा एली प्रॉंप्टर बनाने के लिए जो चौथा और आखरी सामान चाहिए वह है 10 इंच बाई 6 इंच का आर पार दिखने वाला एक ट्रांस्प्रेंट काच या सीसा जो आपको किसी भी फोटो फ्रेम करने वाली की दुकान से लगभग 40 से 50 रुपे में आसानी से मिल जाएगा बस इन ही चार सामानों से आप अपने घर पर ही 100 रुपे से भी कम की लागत में टेली प्रॉंप्टर बना सकते हैं तो आईए सुरू करते हैं सबसे पहले पेपर बॉक्स के फोल्ड होने वाले हिस्से को काट कर अलग करना है यदि पेपर बॉक्स का साइज छोटा बड़ा हो तो उसे अपनी जरूरत के साइज में काट कर उसे चिपका लेना है फिर बॉक्स के अंदूरूनी भाग के साइड वाले दोनों हिस्सों पर पेपर बॉक्स से अलग किये गए टुकडों से दो पटियां काट कर उसे 45 डिगरी का कोन बनाते हुए इस परकार से चिपकाना है इसके बाद काले रंग के पेपर को बॉक्स के अंदूरूनी चारों हिस्सों पर अच्छे से चिपका देना है आप चाहें तो बॉक्स के बाहरी हिस्सों पर भी अपने पसंद का रंगीन पेपर चिपका सकते हैं जिससे आपका टेली प्रॉम्टर का बॉक्स देखने में सुन्दर लगने लगेगा और कुछ इस तरह से दिखने लगेगा अब इस बॉक्स के अंदर जहां दो पटियों को चिपकाया गया था उन पटियों के उपर दस इंच बाई छे इंच के इस काँच को सेट कर देना है कुछ इस तरह से ये लीजे यह काँच अब आपके टेली प्रॉम्टर का स्क्रीन बन गया और इसी के साथ आपका टेली प्रॉम्टर भी बन कर तयार हो चुका है लेकिन यह अभी अधुरा है इसे कंप्लीट करने के लिए आपको अपने मोबाईल के गूगल प्ले अस्टोर पर जाना होगा और वहां से एक टेली प्रॉम्टर का अप अपने मोबाईल में डाउनलोड करना होगा तो आईए गूगल प्ले अस्टोर पर जाने के लिए पहले मोबाईल के स्क्रीन पर चलते हैं यहां गूगल प्ले स्टोर के सर्च में टेली प्रॉम्टर टाइप करना है टाइप करते ही टेली प्रॉम्टर के धेर सारे अप दिखने लगेंगे इन में से कोई एक अप डाउनलोड कर लेना है मैंने इस वाले Elegant Teleprompter को डाउनलोड कर रखा है तो आईए देखते हैं कि यह कैसे काम करता है यह जानने के लिए सबसे पहले एप को ओपेन करते है और थ्री डॉट्स पर क्लिक करके इसके सेटिंग्स पर चलते है यहां सेटिंग्स में सबसे उपर लेंग्वेज मिलेगा जहां सिस्टम डिफॉल्ट पर इंग्लिस है उसे वैसे ही रहने देना है इसके बाद है मीरर इसे हम बाद में इनेबल करेंगे आगे मीरर फिलिप डाइरेक्शन है इसे आप होरिजेंटल या वर्टिकल अपने जरूरत के हिसाब से रख सकते हैं इसे अभी होरिजेंटल पर ही रहने देते हैं इसके बाद है ओरिएंटेशन इसमें पोर्ट्रेट और लेंड़ स्कैप का आप्शन है इसे भी अभी डिफॉल्ट पर ही रखते हैं पच्छरों या सब्दों को कितना बड़ा या छोटा रखना है उसे अपनी जरूरत के हिसाब से सेट कर लेना है फिर है लाइन स्पेसिंग इसमें टेली प्रॉंप्टर के स्क्रीन पर आने वाली लाइनों के बीच आपको जितना स्पेस रखना हो उस हिसाब से आपको साइज सेलेक्ट कर लेना है इसके बाद आता है स्ट्रॉल स्पीड, वीड़ और फोकस ओन इन तीनों को जब आप टेली प्रॉंप्टर का इस्तेमाल करेंगे तब अपनी खुद की जरूरत के हिसाब से आपको एड़जस्ट करना होगा जब आप इसका इस्तेमाल करने लगेंगे तब आपको खुद से समझ में आने लगेगा कि आपके लिए स्क्रॉल स्पीड क्या होना चाहिए वीड़ कितना रखना चाहिए और फोकस ओन कहां तक रखना है आगे है रिमोट सेटिंग चुकि रिमोट का इस्तेमाल हम नहीं कर रहे हैं इसलिए इसको छोड़ देते हैं आईए अब सबसे आखिर में यह देखते हैं कि आपको अपना स्क्रिप कहां और कैसे टाइप करना है यह बहुत ही आसान है आपको इस पलस वाले चिन पर क्लिक करना है क्लिक करते ही दो ओप्सन दिखाई देंगे Create New Script और Import Text यदि आपको नया कोई स्क्रिप्ट, डायलोग या गाना या कुछ भी क्रिएट करना है तो उसे Create New Script पर जाकर टाइप करके उसे सेव कर लेना है और यदि आप पहले से लिखी हुई किसी स्क्रिप्ट को किसी दूसरे एप से लेना चाहते हैं तो उसे Import Text पर जाकर वहां उस स्क्रिप्ट को सर्च करके Import कर लेना है मैंने Create New Script में पहले से कुछ टाइप कर रखा है चलिए उसे Open करते हैं यहां आपको एक आखिरी सेटिंग भी करना है बाई तरफ दिख रहे इस Mirror के आइकॉन पर क्लिक करके उसको Enable करना है जिसे हमने सेटिंग में Enable नहीं किया था Mirror Enable होते ही आपका स्क्रिप्ट आपके मोबाईल पर उल्टा दिखने लगेगा अब इसे अपने टेली प्रॉम्टर के स्क्रीन के सामने रख देना है और प्ले कर देना है लेकिन इसे प्ले करने से पहले चलिए एक बार कैमरे की सेटिंग को भी देख लेते हैं कि टेली प्रॉम्टर के साथ कैमरे को कैसे सेट करना है कैमरा या मोबाईल जिससे भी आप सूट कर रहे हों उसे टेली प्रॉम्टर में लगे काच के ठीक पीछे सेट करना है कुछ इस तरह से यदि दीन में या अधिक रॉसनी में सूट करना हो तो पीछे से कैमरे और टेली प्रॉम्टर को किसी काले या डार्क कपड़े से ढख देना चाहिए इससे सामने टेली प्रॉम्टर के स्क्रीन पर प्ले हो रहे स्क्रिप्ट के सब्दों को अधीक अस्पस्टता से पढ़ा जा सकता है तो आईए अब इसे प्ले करके देखते हैं आप देख सकते हैं कि प्ले करते ही मेरा टाइप किया हुआ स्क्रिप्ट मेरे द्वारा निर्धारित किये हुए स्पीड से उपर की ओर स्क्रॉल हो रहा है और अब मैं बिना रूके कितने भी बड़े से बड़े स्क्रिप्ट को इस टेली प्रॉंक्टर की मदद से पढ़कर लगातार बोल सकता हूँ तो फ्रेंज सिर्फ सौ रुपे में अपने घर पर ही खुद से टेली प्रॉंक्टर बनाने का यह आइडिया आपको कैसा लगा यदि यह वीडियो आपको अपने काम का लगा हो और पसंद आया हो तो किरिपया आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मैं इसी तरह आपके काम की जानकारियों को देशी जुगार में परिवर्तित कर आपके समक्ष प्रस्तूत करता रहूँ धन्यवाद